भगवान परशुराम के जैनती पर सिंग्रॉली में भवे शोभा यात्रा का आयोजन किया गया। इस अफसर पर भक्तों ने 21 पुरोहितों के मंत्रो चार और शंखनात के बाद वाहनों से रैली निकाली जिसका जगा जगा लोगों ने पुश्प वर्शा से यात्रा का सौग काईर कर्म के शुरुवात 21 पुरोहितों के मंत्रो चार और शंखनात से की गई जिसके बाद भवे शोभायातरा निकाली जिए और चेतना संपन्र लोगों की चेतना में अच्छे विचार दे रहे हैं भगवान परशुराम का जन्म दिन हमें ये बताता है कि हमें भगवान परशुराम जी की तरह शास्त्र और शस्त्र दोनों में निपुर्टा अर्जित करना चाहिए तभी संसार में भारत एक रास्त्र के रूप में सर उचा करके जी सके देश के यशश्वी प्रधान मंत्री नरेन मोदी का रीवा आगमन पर बंदन अभिनंदन उनके द्वारा सत्रा हजार करोड की लागत पाली परियोजनाओं की अधार शिला सहित पंचायती राज दिवस पर देश भर की ग्राम सभाओं को संबोधित किया जाएगा उनके द्वारा चार लाग से अधिक लाभ्यारती को ग्रह प्रवेश कराया जाएगा प्रधान मंत्री के रीवा आगमन पर बहुत बहुत बधाई सौजन्य से वरिष्ट पांडे प्रदेश सेंसायोजक सांस्कृतिक प्रकोष्ट मध्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्दिश से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रत्रिया बेहसरल और निशुल को है योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है 10 जून को पहली किस्त बहनों के खाते में आ जाएगी एक हजार रुपए या की पहली किस्त योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेल्प लाइन डंबर 0752700800 एवं वेबसाइट cmlaadlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटी विश्लेशन हम करते हैं सट्य का अनवेशा तखल नीउस आपके हक्त में आप देख रहे हैं तखल नीउस